नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Gyan health care चैनल में। दोस्तों, हमारे देश भारतवर्ष में तरह तरह के दिव्य और दुर्लभ जड़ी बूटी पाई जाती है, जो कि मनुष्य जाति के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। पहले के जमाने में जब अंग्रेजी दवा नहीं था, तब इन्हीं सब जड़ी बूटी के प्रयोग से लोग बहुत सारे बीमारियों का इलाज कर लिया करते थे। लेकिन दोस्तों, आजकल के समय में लोग इन सब जड़ी बूटियों को भूलते जा रहे हैं। तो हम अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों को इन सब जड़ी बूटी के बारे में बताने का प्रयास कर रहे हैं, ताकि आप सब इन जड़ी बूटियों के बारे में पुनः जानकर इसका लाभ ले सकें। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा जानकारी अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आप सभी के लिए ऐसे ही नई नई जानकारी लेके आता रहूं। तो दोस्तों, आज मैं जिस जड़ी बूटी के बारे में आप लोगों को बताने जा रहा हूं उसका नाम है धतूरा। इसको लोग अक्सर जहरीला मानते हैं, इसको छूने से भी डरते हैं। लेकिन दोस्तों, आज मैं जो धतूरा के फायदे के बारे में आप लोगों को बताऊंगा, जो बहुत पहले से आयुर्वेदिक ग्रंथों में आयुर्वेदाचार्य लोगों द्वारा बताई गई हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में जो पौधा आप देख रहे हैं इसको धतूरा के नाम से जानते हैं। यह ज्यादातर सड़क के किनारे, नदी नाले के किनारे देखने को मिलता है। इसकी तीन प्रजातियां पाई जाती हैं, सफेद, पीला और काला, लेकिन तीनों का गुण एक समान ही होता है। दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति को गंजापन की समस्या है, जोड़ों में दर्द रहता है, बाल तोड़ हो गया है यानी घाव हो गया है, कहीं पे सूजन की समस्या है, तो यह धतूरा ये सभी तरह के बीमारी के लिए सबसे कारगर औषधि है। यदि किसी व्यक्ति को गंजापन की समस्या है, बाल झड़ गया है, तो इस धतूरा के पत्तियों का रस निकालकर गंजापन वाले स्थान पर लगाने से गंजापन की समस्या ठीक हो जाती है और नए बाल आने भी लगते हैं। इसके साथ साथ अगर किसी व्यक्ति को जोड़ों में दर्द की समस्या है, गठिया हो गया है, तो इसके लिए धतूरा किसी चमत्कारी औषधि से कम नहीं है। इसके लिए धतूरा के पत्तियों को पीसकर दर्द वाले स्थान पर मालिश करने से दर्द में बहुत ही जल्दी आराम मिलता है और गठिया रोग भी ठीक हो जाता है। इसके साथ साथ अगर किसी व्यक्ति को कहीं पे सूजन की समस्या है, यह जल्दी से ठीक नहीं हो पा रहा है, तो धतूरा के पत्तियों को तावे पर गर्म करके सूजन वाले स्थान पर सेकाई करने से सूजन ठीक हो जाती है। इसके साथ साथ अगर किसी व्यक्ति को बाल तोड़ हो गया है, यानी बाल टूटने के कारण उसको बड़ा घाव हो गया है, तो धतूरा के पत्तियों को पीसकर इसमें हल्का नमक डालकर इसको गर्म करके घाव वाले स्थान पर लेप करने से घाव बहुत ही जल्दी ठीक हो जाता है। तो दोस्तों, इस जानकारी को यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।